इसलाम ओलेकुमे वरिवबान दिस इस अभी आश्मी आज की वीडियो के अंदर जो है मैं आपको बताऊंगा कि LTM Designer के अंदर कुछ shortcut keys available है किस तरीके से उनको use किया जाता है और आप किस तरीके से find कर सकते हैं LTM Designer में तो आज की वीडियो के अंदर हम in detail देखेंगे अच्छा आज की वीडियो जो है बहुत छोटी सी होगी इसलिए वीडियो को end तक जरूर देखीगा तो आए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आप जाएं कोई भी फाइल उपन कर लें LTM पे और इस तरीके से आप ट्रैक ले ले और ट्रैक लेने के बाद आपने करना ये है कि आपने shift plus F1 ठीक है आपने shift plus F1 जैसी प्रेस करेंगे तो जितनी भी shortcut keys हैं जो अगर schematic window में use की जा सकती है वो ये सारी आपके सामने जो हो जाएंगी पहली जो है हमारे पास help पे अगर आप खाली F1 प्रेस करेंगे तो हमारे पास help की window ओपन हो जाएगी tap प्रेस करेंगे तो हमारा जो भी task है वो उसी वक्त रुक जाएगा zoom in, zoom out आप पेज आप पेज डाउन से कर सकते हैं अगर आप दोबारा redraw करना चाहते हैं तो end के button से आप use कर सकते हैं ये सारे जो हमारे पास keyboard के button है और ये सारे जो हमारे पास function है जो के इन को प्रेस करने से ये action प्रफॉर्म होगा ठीक है, आप one by one करके जो है इसको कहलें के discover कर सकते हैं कुछ keys मैं already use करता हूँ जैसे के मैं ये tab की use करता हूँ और उसके इलावा जो है मैं यहाँ पर कहलें के page up page down भी use करता हूँ ठीक है, तो हर कोई अपने साब से जो है वो keys use करता है किस तरीके से use होंगी, ठीक है escape press किया है मैंने, अब for example मैंने जो है इसको रोकना है यहीं कि मैं properties को alter करना चाहरा हूँ तो आपने क्या प्रेस करना है, टैप जैसी टैप प्रेस करेंगे इस तरीके से जो आपकी जो window है ये रूख जाएगी और आप यहां से जो है इसकी properties को alter कर सकते है इस track की properties को alter कर सकते हैं, ठीक है जो भी जी select करीवी होगी वो रुख जाएगी और उसकी properties को आप easily alter कर सकते है अब इसको जो अनपॉस करेंगे अच्छा, अब मुझे जो है वो help चाहिए तो अब मैं खाली f1 press करूँगा तो जैसी मैं f1 press करूँगा help रुखे इसको हम गत्म करते हैं, अब खाली मैंने, जैसी मैंने f1 press किया है तो यह online help के documents जो ओपन होगा जितने भी LTM से related सारे documents हैं, वो यहां पर available है ठीक है, आप जो हैं इनको read कर सकते है तो यह हो गया हमारा schematic window से related अब page up, page up, page up और page down से भी माफूब करके दिखा लेता हूँ यह देखें, मैंने page down का button प्रेस किया है यह page up है, तो इस तरहीं के साब directly अगर आप keyboard कहलें के यूज़ करते हैं और आप expert हैं keyboard यूज़ करने में तो पिर आप जाए वो कीश के दुरू जाए वो काम कर सकते हैं अब आपने क्या करना है अब आपने आना है layout window में जहापर जह वो PCB layout डिजाइंग की जाती है तो यहाँ पर भी आपने करना यह है कि track लेना है और इस track को आपने इस तरहीके से कहलें के ड्रैक करना है देन फिर आपने दुबारा से प्रेस करना है shift plus F1 जैसी आप shift plus F1 प्रेस करेंगे तो जैसे schematic window में shortcut keys आएं थी उसी तरीके से layout window में भी यह सारी keys आ जाएंगी अच्छा वहाँ schematic window के हिसाप से shortcut keys थी यहाँ पर layout के हिसाप से जब यहाँ पर ज्यादा है पहली वह help की है दूसरी type की है escape suspend अगर कोई task आपको खतम करना है तो आप escape प्रेस करें comment करना चाहते हैं तो इंटर प्रेस करें और comment को undo करना चाहते हैं तो backspace और लॉक लॉक अहेड मोड और उसके लावा नेक्स लेयर नेक्स लेयर नम प्लस नम स्टेरिक प्रीवियस लेयर नम माइनस सेलेक्ट लेयर and so on यान काफी सारी हैं आपर जो है वह shortcut keys है आप इनको जाएं वो एक एक करके जाएं वो खेलें के explore कर सकते हैं कि कौन सी लेयर किस तरीके से काम कर रही है अच्छा और auto complete segment to target यह है control plus click अच्छा नेक्स वीडियो के अंदर जहें मैं आपको इसमें से कुछ shortcut keys यह हैं वो यूज करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप routing को control कर सकते हैं और यानि कि आपको जहें वो manually के ground बनाने की जरुरत नहीं है आप simple सिर्फ जिस track को बनाना चाहते हैं उस पर click करें और keys के थुरू जह हूँ आप उसको आटो connect कर सकते हैं तो इंशाललह आपसे जह है वो next video में मुलाकात होगी और यहां पर भी मैं आपको tap प्रेस करके दिखाता हूं तो जैसी मैंने tap प्रेस किया है तो यह देखें आप सारी properties जो इस track से related हैं सारी यहां पर open हो गई है और इसको चाहूँ तो मैं इस तरीके से जह हो मजीद extend कर किसी properties को जब मैं देख सकता हूं किस तरीक के track आप जो है वो चाहते हैं round shape में चाहते हैं straight चाहते हैं यह थोड़ा कर भी चाहते हैं तो यहां से आप select कर सकते हैं और track उस हिसाब से alter हो जाएगा और अगर unpause करना है तो simple आपने इस पर click करना है चैनल को subscribe करें हमने दोस्तों के साथ share करें और किसी किसिन की भी क्यूरी हो तो आप मुझसे comment के दर यह पूर सकते हैं इंशालला नेक्स वीडियो में आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्लाफिस